एंचेंसिया का शाही परिवार flying derby race देखने जाता है। Sofia कहती है कि किंगडम में flying derby उसका पसंदीदा खेल है। उसकी मां ने बताया कि कैसे Sofia अपने पुराने घोड़े को उड़ने वाले घोड़े की तरह इस्तेमाल करके रेस का नाटक करती थी। रेस के दौरान जेम्स ने खुलासा किया कि Royal Prep की अपनी flying derby team है और Sofia ट्रायल के लिए वहां जाने के लिए सहमत हो जाती है। अगले दिन Royal Prep में Sofia ने खुलासा किया कि वह वास्तव में देखने के बजाय टीम के लिए ट्राई करने के लिए वहां गई है, जिससे सभी हैरान रह गए। राजकुमार ह्यूगो और एम्बर एक गीत के माध्यम से उसे बताते हैं कि यह राजकुमारी की बात नहीं है क्योंकि यह पारंपरिक रूप से केवल राजकुमारों की बात है। एंचेंसिया कैसल में उदास Sofia अपने पशु मित्रों को बताती है कि ह्यूगो और एम्बर ने क्या कहा। वे उसे इसके लिए प्रोत्साहित करते हैं क्योंकि यह उसके लिए बहुत मायने रखता है और वह सहमत हो जाती है। रात के खाने पर वह घोषणा करती है कि वह flying derby team के लिए ट्राई करने जा रही है, जिस पर मिली जुली प्रतिक्रियाएं हैं। उसके माता पिता और बेलीविक उसका समर्थन करते हैं, लेकिन एम्बर और जेम्स उसका समर्थन नहीं करते। एम्बर अभी भी जोर देकर कहती है कि राजकुमारियों को flying derby racer नहीं बनना चाहिए, जबकि जेम्स को बस इस बात की चिंता है कि उसकी छोटी बहन उसे हंसी का पात्र बना देगी। जब जेम्स बताता है कि Sofia को घोड़े की सवारी करना भी नहीं आता, flying derby racer बनना तो दूर की बात है, रोलांड उसे उसे सब कुछ सिखाने के लिए कहता है और बेलीविक से उसके लिए सवारी के कपड़े बनवाता है। अगले दिन Sofia अपना खुद का घोड़ा लेने के लिए तैयार हो जाती है और उसे एक ऐसा घोड़ा मिल जाता है जिसे कोई नहीं चाहता, मिनिमस। दुर्भाग्य से Sofia को शुरू से ही परेशानी होती है और ह्यूगो उसका मजाक उड़ाता है। जेम्स उसे सब कुछ सिखाने में मदद करता है और उसे सब कुछ सिखाता है। फिर वह Sofia को दौड़ना सिखाता है, लेकिन वह स्टीपल से नहीं गुजर पाती, जो कोर्स की आखिरी बाधा है। उस रात एम्बर एक बार फिर Sofia को दौड़ने से रोकने की कोशिश करती है, कहती है कि स्टीपल से गुजरने में विफल होने के कारण वह लगभग दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी और वह नहीं चाहती कि उसे चोट लगे। Sofia के पशु मित्र उसे कल अभ्यास में जल्दी शुरू करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। अगले दिन Sofia कोर्स पर अभ्यास करती है। एक गीत के माध्यम से Sofia टीम में जगह बनाने के अपने दृढ़ संकल्प को व्यक्त करती है। हालांकि वह अभी भी स्टीपल से आगे नहीं बढ़ पाती है। ह्यूगो प्रकट होता है और उसे बताता है कि ऐसी दौड़ शुरू करने का कोई मतलब नहीं है जिसे आप पूरा नहीं कर सकते और उसे बस वहीं वापस जाना चाहिए जहां वह है, अन्य राजकुमारियों के साथ। जब वह घर पहुंचती है तो मिरांडा उसे हार न मानने के लिए कहती है क्योंकि वह जानती है कि वह टीम में जगह बना सकती है। वह ये भी बताती है कि वह और रोलैंड ट्रायल रेस में आ रहे हैं। Sofia सोचती है कि क्या वह टीम में जगह बना सकती है और मिरांडा कहती है कि Sofia खुद जो सोचती है वही महत्वपूर्ण है। दौड़ के दिन बहुत से लोग ये देखने के लिए आते हैं कि क्या कोई राजकुमारी टीम में जगह बना सकती है। Sofia अंतिम स्थान से शुरू करती है, लेकिन जल्दी ही आगे बढ़ जाती है, जिससे ह्यूगो तय करता है कि उसे Sofia को दौड़ से बाहर करना होगा।
वह अपने घोड़े को अचानक रोक देता है और Sofia को उसके घोड़े से गिरा देता है, जिससे एम्बर और भीड़ चौंक जाती है। गुस्से में एम्बर ने अपना पंखा बंद कर लिया और ह्यूगो को बुरा भला कहा। Sofia ने हार मानने का फैसला किया। उसने कहा कि उसने सब कुछ बर्बाद कर दिया, लेकिन जेम्स ने Sofia को उसके घोड़े पर वापस चढ़ने में मदद की, ये कहते हुए कि वह उसके बिना दौड़ पूरी नहीं कर सकता, और वे ह्यूगो को पकड़ लेते हैं। Sofia आखिरकार स्टीपल से गुजर जाती है। ह्यूगो इससे विचलित हो जाता है और वह लगभग एक पेड़ से टकरा जाता है। इसके बाद Sofia और जेम्स ह्यूगो को पीछे छोड़ते हैं और दौड़ जीतते हैं और टीम में अपनी जगह बनाते हैं। Sofia जेम्स को धन्यवाद देती है, जो कहता है कि अगर वह उसके साथ अभ्यास नहीं करता तो वह कभी टीम में नहीं आ पाता। फिर उन्हें सर गिलियम द्वारा आधिकारिक टीम जर्सी प्रदान की जाती है। रोलैंड और मिरांडा आते हैं और उतने ही गर्वित होते हैं। एम्बर, जो ह्यूगो के किए के बाद अब उसे पसंद नहीं करती, उसके पास से गुजरती है और स्वीकार करती है कि flying derby के बारे में Sofia से उसने गलत कहा था कि यह सिर्फ राजकुमारों के लिए है। एम्बर ने Sofia को अपना डर्बी टियारा भी दिया, क्योंकि वह उसकी सबसे बड़ी प्रशंसक है। देखने के लिए धन्यवाद।